Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, किसी भी गर्भवती महिला के लिए वह पल सबसे खास होता है जब उसका बेबी गर्भ में हलचल करता है और उसे बेबी की किक पहली बार फील होती है। दोस्तों, मैं खुद एक माँ हूँ और मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती उस खूबसूरत से एहसास को, लेकिन जैसे जैसे गर्भावस्था का समय बढ़ता जाता है वैसे वैसे गर्भ में शिशु की हलचल और भी ज़्यादा बढ़ती जाती है और किक आपको और भी ज़्यादा महसूस होती है। आमतौर पर शिशु की हलचल आपको फिफ्थ मंथ में महसूस होती है, लेकिन कुछ महिलाओं को सिक्स मंथ में भी महसूस होती है। लेकिन दोस्तों, आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि pregnancy के 16 से 24 वीक तक आपको अपने बेबी की हलचल महसूस हो जानी चाहिए। यदि फ्रेंड pregnancy के 24 हफ्ते के बाद भी आपका baby kick नहीं करता है, आपको बेबी की किक फील नहीं होती है, तो फिर आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए, इस बारे में सारी बातें बतानी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि गर्भ में बेबी अस्वस्थ भी हो सकता है। अगर बेबी सही समय पर हलचल ना करे, अगर बेबी कम हलचल करे या फिर बिल्कुल भी हलचल ना करे, तो इसका मतलब है कि बेबी गर्भ में अस्वस्थ है या आपकी pregnancy सही नहीं चल रही है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में pregnant महिलाएं घबरा जाती हैं कि वो ऐसा क्या करे कि बेबी हलचल करना शुरू कर दे, या फिर अगर वो हलचल नहीं कर रहा है तो हम घर पे ही ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे बेबी हलचल करना शुरू कर दे और कोई घबराने वाली बात ना हो। तो फ्रेंड्स, घबराए नहीं, आप घर में ही ऐसे कुछ टिप्स आजमा सकती हैं, कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे कर सकती हैं जिससे आपका बेबी हलचल करना शुरू कर देगा और आपको डॉक्टर के पास भी नहीं जाना पड़ेगा। वीडियो में आगे हम उन्हीं टिप्स को जानने वाले हैं। तो किसी भी pregnant महिला के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक भी करें। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आप बाईं करवट पर लेटकर शिशु के लिए थोड़ा सा फील करने की कोशिश करिए। दोस्तों, जब आप बाईं करवट पर शांति से लेटती हैं तो बेबी को सही तरह से ब्लड सर्कुलेशन मिल पाता है, उसे सही तरह से ऑक्सीजन मिल पाती है, सारे पोषक तत्व मिल पाते हैं, जिसके कारण बेबी हलचल करना शुरू कर देता है। अगर आप शांति से लेटकर उसे महसूस करने की कोशिश करेंगी तो शायद है आपको बेबी की किक महसूस हो जाए, क्योंकि जब हम सारा दिन काम में बिजी होते हैं, किसी ना किसी काम में बिजी होते हैं, तब हमें बेबी की किक महसूस नहीं होती है और हम कह देते हैं कि बेबी ने किक ही नहीं किया। इसके अलावा दोस्तों, आप थोड़ा सा चहलकदमी कर सकती हैं। दोस्तों, जब आप थोड़ा इधर उधर टहलती हैं, बेबी को थोड़ा सा हल्का धक्का फील होता है तो इससे वो थोड़ा रिएक्ट करता है, जिससे आपको बेबी की हलचल महसूस होती है। इसके अलावा आप अपने मनपसंद का कोई संगीत सुन सकती हैं, उसे फील कर सकती हैं और उसे अपने साथ गुनगुना सकती हैं। आपका गुनगुनाना बेबी को बहुत पसंद आता है और इन सारी चीज़ों से बेबी रिएक्ट करता है। और जब आप गाना गाती हैं तो बेबी बहुत अच्छा फील करने लगता है और वो रिएक्ट करता है।
और बेबी की किक आपको फील होने लगती है। इसके अलावा आप पेट पर हाथ फेर सकती हैं। जब आप अपने पेट पर हाथ फेरती हैं तो बेबी भी रिएक्ट में आपको किक मारता है, यानी कि आपको हलचल फील होने लगती है। आपकी जो हाथ फेरने की प्रक्रिया है वो बेबी को बहुत पसंद आती है, उसे बहुत अच्छा एहसास होता है, आपसे उसका एक बंधन होता है जो उसे फील होने लगता है और इस कारण से वो रिएक्ट करने लगता है और आपको किक फील होती है। अगला है आगे झुकते हुए खांसें। दोस्तों कभी-कभी बेबी अपने कंफर्टेबल के कारण एक जगह निश्चित कर लेता है और वो वहीं पर रहता है, कभी-कभार वो सो भी जाता है। लेकिन जब आप आगे की ओर होकर खांसती हैं तो बेबी को थोड़ा सा धक्का सा फील होता है और वो अपनी उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह पे जाता है। इस तरह से आपको बेबी की किक फील होती है। लेकिन दोस्तों अगर आप ये करने में कंफर्टेबल नहीं हैं तो फिर आप ये बिल्कुल ना करें। जब आप आगे झुककर खांसने के लिए कंफर्टेबल हों तभी आप ये कर सकती हैं, आपको इससे बेबी की किक समझ में आ सकती है। इसके अलावा दोस्तों अपने पेट पर आप आइस पैक लगा सकती हैं। पेट में जब हल्का आप ठंडा फील कराती हैं तो बेबी को भी ठंडा फील होता है। इसके कारण बेबी हलचल करना शुरू करता है, उसको अपनी तापमान में थोड़ी कमी फील हो, होती है और वो मूव करने लगता है। दोस्तों इसके अलावा ठंडा पानी आप पी सकती हैं, इससे आपके सारे बॉडी का टेम्परेचर कम होने लगता है और बेबी को हलचल करने के लिए एक वजह मिल जाती है। पेट पर लाइट डालें। दोस्तों जब आप एक अंधेरी जगह में रहते हैं और पेट पर लाइट डालते हैं तो बेबी को भी ये बाहर की लाइट अंदर फील होती है और वो हलचल करना शुरू कर देता है। इसके अलावा दोस्तों बर्फ़ को आप कपड़े में लपेटकर अपने पेट पर हल्का हल्का सा मसाज कर सकती हैं। इससे भी बेबी को ठंडक फील होती है और ठंडक के कारण वो शीतलता में आता है और उसे बहुत अच्छा फील होता है, उसको कोई भी नुकसान नहीं होता, लेकिन आपको समय पर हलचल फील हो सकती है। ठंडी चीज़ को लेकर दोस्तों आप एक और एक्सपेरिमेंट कर सकती हैं, आप आइसक्रीम का सेवन कर सकती हैं। अगर आप आइसक्रीम का सेवन करती हैं तो अंदर ठंडक फील होती है, आपकी बॉडी का टेम्परेचर भी थोड़ा कम होने लगता है, जिससे बेबी हलचल करना शुरू करता है। लेकिन अगर सर्दियां ज़्यादा हैं, सर्दियों के मौसम में आप आइसक्रीम का सेवन कम ही करें। दोस्तों ये ध्यान रखें कि आपको सर्दी जुकाम भी हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों आप गुनगुने पानी के बाथ टब में थोड़ी देर तक रह सकती हैं, इससे भी बेबी की हलचल आपको फील होती है। अगर आपको ये सारे एक्सपेरिमेंट करने के बाद भी बेबी की हलचल 24 घंटे तक समझ में ना आए तो आप अपने डॉक्टर से बात करें और उनको ज़रूर बताएं।